नमस्कार दानियूस देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ हर्जुन खजूरिया एक तरफ जानुशे 370 को लेकर के लगातार सुप्रीम को पने सुनवाई चल रहे हैं उस तरफ पाकिस्तान से बड़ी खबर आ रहे हैं पाकिस्तान से गिलगिट बाल्टिस्तान नहीं संबर रहे हैं जमकर परदर्शन हो रहे हैं और भारत में विले की मांग की जा रहे हैं पाकिस्तान दिर्गिट जमकश्मीर यानी की पियो जेके में इस समय स्थिती बेहत गंबीर हो के कबजे वाले गिलगित बाल्टिस्तान छेतर के अगर बात किये तो एक बार दोबारा से बड़े पैमाने पर विरोध परदर्शन शुरू हो चुका है परदर्शन में शामिलोग भारत में विले होने की लगातार बात कर रहे हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि ये इस शेतर में अब तक का सबसे बड़ा विरोध परदर्शन है सडग पर लगातार चलो चलो कारगिल चलो के नारे गुझ रहे हैं कि चलिए कारगिल चलिए गिलगित में स्थानिया नेताओं ने पाकिस्तान प्रशासन को घ्रह यूद की चेतावनी भी दे दी है सिविल वार की आईए ज चानते हैं कि आखिरकार इस जगा पर ऐसी कौन सी नई जंग छिड़ गई है जिसने पूरे देश में बवाल मचा दिया है पूरे पाकिस्तान में बवाल मचा दिया लेकिन इसी बीच यहां पर अगर देखा जाए दूसरी तरफ 370 को लेकर के सुनवाई हो रही है कश्मीरी नेताओं के लगातार जो बियान आते रहते हैं फारुग अब्दुल्ला मेबुबा मुफ्ती वो क्या कहेंगे अब इस पर लगातार कहते रहते हैं कश्मीर के मुद्धे पर बात करो पाकिस्तान से बात करो पाकिस्तान में बात करनी चाहिए अब यहां पाकिस्तान के वाला पाकिस्तान आज उस गिल्गित बाल्टिस्तान जो उसने जान पुछ करके कबजाया उस शेत्र के लोगों को जो है यहां पर नहीं संभाल पा रहा है तो कहां कश्मीर की बात करता है दरसल अगर बात किये तो रिपोर्ट्स इस समय जो सामने आ रही हैं पाकिस्तान से में जो वीडियो सोशल मीडिया पर वाइडल हो रहे हैं सामने आ रहे हैं उससे साब पता चलता है कि गिल्गित बाल्टिस्तान में सब कुछ ठीक नहीं है शेत्र में लोगों द्वारा बड़े पैमाने पर विरोत परदर्शन किया जा रहा है पाकिस्तान के खिलाफ लगात 25 अगस्त को आया जो वीडियो है वो बताने के लिए ये काफी है कि पाकिस्तान अधिकरित जमू कश्मीर यानी की पीओ जेके में आने वाले गिल्गित बाल्टिस्तान शेत्र की हालत इस समय कितनी खराब है वीडियो में शेत्र के एक समाजिक कारे करता वजीर हसनैन ये कह जाएंगे हम आपके पंजाब में नहीं जाएंगे हम आपके देश में नहीं रहना चाहते हैं कारगिल का रास्ता खोलो हम कारगिल जाएंगे तमाचा है उन कश्मीरी नेताओं पर ये वीडियो में स्थानिये लोगों को चलो चलो कारगिल चलो का नारा लगातार जो है प्रदर्शनकारियों को हटा देंगे और राजमार्गों पर आवाजाही सुचारू करेंगे गिलगित बाल्टिस्तान सरकार ने अब सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए पाकिस्तानी सेना को लगा दिया है और तैनात करने का फैसला जो है यहां पर किया है वहीं यहां के म करने का भी फैसला ले लिया गया है वहीं अवैद सबाओं और रोड ब्लोक्स को खतम करने के लिए तुरंत धारा 144 वहां पर लागू कर दी गई है बैठक में ये भी निर्ने लिया गया है कि सार्वजनिक समारोहों में किसी भी धरम के विश्वासों और पवित्र व्यक्तियो वालों के खिलाफ वक्ड़ी कारवाई की जाएगी ये सब वहां चल रहा है खुद तो अपना एरिया संबाल नहीं पा रहा है पाकिस्तान बड़ी बड़ी बाते करता है और आर्थिक मंदी से भी गुजर रहा है दरसल बाकिर पर एक दार्मिक सवा में उनकी टिपनियों को दर्च किया गया था जो कि पाकिस्तान द्वारा अपने ईश निंदा कानूनों को सक्त बनाने पर चर्चा करने के लिए आयोजित की गई थी जाहिर तोर पर शिया समुदाय को निशाना बनाने के लिए दरसल शिया और सुन्नी इसलाम के समान बुन्यादी सिदातों को जो ह ने चोथे खलीफा अली का विरोध किया था दरसल अगर बात किया है तो पाकिस्तान एक सुनी बहुल देश है लेकिन गिलगित बाल्टिस्तान शेत्र में शियाओं की आबादी बड़ी जादा है जनरल जिया उलहक के शासन से शुरू होकर लगातार पाकिस्तान सरकारों ने स तुनियों को इस शेत्र में लाकर गिलगित बाल्टिस्तान शेत्र की जन सांक्य की सरचना को बदलने का प्रयास किया उसको बदलने की कोशिश की वहां की जो डेमोगराफी है पॉपुलेशन के हिसाब से गिलगित बाल्टिस्तान शेत्र को प्रशासनी क्रूप से तीन प् परदर्शन का कोई कवरेज नहीं हो रहा है कुछ नहीं है लेकिन सोशल मीडिया पर वीडियो और अकाउंट सामने आए हैं जो अंदोलन के पैमाने का संकेत देते हैं कि कितने बड़े पैमाने पर अंदोलन हो रहा है वहीं एक्स जो पहले ट्विटर था वहाँ पर मुझूद अकाउंट्स के अनुसार शुरुवाती विरोध परदर्शन सुन्यों द्वारा 22 अगस्त को आगा बाकिर अलहुसानी की गिरफतारी की मांग को लेकर किया गया था विरोध परदर्शन डैमर में थे जहां पर सुन्य बहु संख्यक हैं उन विरोध परदर्शनों और मौलवी अलहुसानी की गिरफतारी का विरोध करते हुए शिया विरोध परदर्शन जो है कर रहे हैं तो आपस में विरोध परदर्शन ओर रहा है सिविल वार की बाद इस भी आ रही है जिसके वीडियो अब जो है एक्स पर पोस्ट हो रहे हैं परदरशनकारियों को पाकिस्तान और उसके सेना प्रमुक्ष जनरल असीम मुनीर के खिलाफ पर नारे लगाते हुए सिध्धे तोर पर सुना जा सकता है और यह पहली बार नहीं है जब ऐसी मांग उठी यह आट महीने पहले भी यह मांग उठी थी कि कारगिल रोड खोल कर गिलगित बाल्टिस्टान को भारत के लदाक के कारगिल जिले में शामिल किया जाए यह बहुत पहले से चला आ रहा है और उन लोगों का उस समय कहना था कि सरकार हमारे साथ बेदबाव कर रही है लेकिन अब गिलगित बाल्टिस्टान को लेकर हम फैसला करेंगे वो भी कही ना कहीं उसमें भी यही मामला सामने आया था दरसल उस समय भी पाकिस्तान की सेना जो है वो डेमोगराफी बदलने के लिए दूसरे प्रांटों के लोगों को वहाँपर बसा रही थी प्ठानिया लोग पफ़्टाइब और खैबर पक्तुन्खा के लोग उनकी जमीनों पर कबजा कर रहे हैं इन लोगों को सेना का समर्थन है उनकी सुरक्षा के लिए सेना के जवानों की तनाती की जा रही है वहाँ प्यो जेके में इसके चलते हैं वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उन्होंने यह मसले पर भारत से दखल देने की भी लगातार मांग कर रहे हैं उसी समय से तो एक तरफ जहां ये कशमीरी नेता बड़ी बड़ी बाते करते हैं कि कशमीर के मुद्धे पर बात की जाएं, पाकिस्तान से आज ये इस पर क्या बोलेंगे जब जमू कश्मीर का हिस्सा भारत का हिस्सा जो पाकिस्तान के कबजे में हैं वहाँ पर लगातार ये आवाजे उठ रही हैं लगातार ये विरोत पर दर्शन हो रहे हैं कि हमें ना तो सिंध परांट में जाना है ना पंजाब परांट में पा 370 पर बड़ी बड़ी बाते करते हैं बैरहाल अब क्या इस मुद्दे पर पाकिस्तान यूँए जाएगा अभी यहाँ पर जो यह बड़ा अपडेट सामने है गिलकित बाल्तिस्टान से लगादार विडोत परदर्शन चल रहा है और लगातार भारत की सरकार इस समय जो है केंदर सरकार, NDA की सरकार और उसमें सीधे तोर पर अगर BJP की बात कि रहे तो बहुत पहले से उनका क्लेर एजंडा है कि POJK को भी जमू कश्मीर में शामिल करना है यह उन्होंने ठाना हुआ हालांकि समय कब कितना लगेगा इस पर जब भी सवाल पूछा आता है तो उस पर कुछ ना कुछ यहां पर ब्यान आते हैं कि वो दिन जरूर आएगा जब POJK शामिल होगा क्योंकि 370 के लिए भी का जाता था असंबव है नहीं होगा पॉसिबल नहीं है हटाना को 370 भी हटाया आप POJK को भी जमू कश्मिर में शामिल करें अब इस पूरे मामले पर आपके जो भी राय हो जो भी टिकनी हो आप जरूर हमार साथ शेयर करें और इससे तमाम अपडेट क्लिब बने रहे दा नीउस के साथ धन्यवाद